मैं Hari Chand Jalmeria, advocate, high court Jammu and Kashmir और पैंथर्स पार्टी का कैंडिडेट हूँ Jammu- Poonch Constituency से और पैंथर्स पार्टी का स्पोक्समैन और जनरल सेक्रेटरी भी हूँ। ये तो बड़ा सिंपल काम है अनएम्प्लॉयमेंट को दूर करना, जो मेरा अपना पर्सनल नज़रिया है। हम देखें, पुलिस को पहले लेते हैं, पुलिस डिपार्टमेंट को कितने एडिशनल डीजीपी हमने बनाए हुए हैं, कितने ही एडिशनल आईजीपी बनाए हुए हैं, और एक हायर लेवल की पोस्ट बढ़ाने से लाखों रुपया खर्चा बढ़ जाता है। इसी तरह कमिश्नर सेक्रेटरी बहुत फालतू में बनाए हुए हैं हमने, ये सब हटा देने चाहिए। एक, एक डीजीपी रख लो, बाकियों को कोई ज़रूरत नहीं रखने की। वो जो पैसा बचेगा उसके लिए आप नौजवान लड़कों को जॉब दे दो। इसी तरह से हमने टैक्स कलेक्शन में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनसे टैक्स नहीं कलेक्ट होते हैं, क्योंकि उनकी हायर अप में वाकफी है तो वो उसका फ़ायदा लेते हैं और टैक्स कलेक्शन नहीं होती है। इस वजह से सरकार जो है वो प्रॉपरली काम नहीं कर रही है, अमीरों की मदद के लिए काम कर रही है। और जो नौजवान हैं हमारे वो इस हद तक परेशान हैं कि जो पीएचडी भी जिन्होंने की, जिन्होंने पोस्ट ग्रेजुएशन भी की, उन्हें हमने ऑफ़र किया कि आप गवर्नमेंट जॉब में आओगे तो आपको पैंतीस सौ रुपया हम तनख्वाह देंगे महीने की, और जो पाँच साल तक चार हज़ार तक कर देंगे। कौन नौजवान मुझे बताओ कि जो अच्छा पढ़ा लिखा है वो सरकार की नौकरी आना ला, चाहेगा आना? देखिए, एजुकेशन में हमने क्या नीति अख्तियार की हुई है, हमने एजुकेशन को प्राइवेट कर दिया हुआ है, बड़े बड़े प्राइवेट अदारे बना दिए गए हैं। अब किसी ने अपने बच्चे को स्कूल दाखिल कराना है तो पचास पचास हज़ार रुपया तो उसको, एक एक लाख तो उसको वो एडमिशन फ़ी देना पड़ती है। तो प्राइवेट सेक्टर में हमने बढ़ावा कर दिया और जो हमारे विलेजेस में स्कूल हैं वहाँ पर टीचर नहीं प्रोवाइड किए हुए हैं, और जो शहर में स्कूल हैं वहाँ बच्चे नहीं सरकारी स्कूलों में हैं, वहाँ पर हमने सारे टीचर गांव से भी उठा करके अटैच कर दिए हुए हैं। ये सब फॉल्टी पॉलिसी चल रही है। ये, ये आम लोगों के खिलाफ पॉलिसी सरकार ने अडॉप्ट की हुई है। सरकार भी चाहती है, चूँकि अमीर लोगों का कब्जा है सरकार पर, वो चाहते हैं गरीब लोग पढ़ेंगे ही नहीं तो नौकरी कहाँ से मांगेंगे, ना होगा बांस तो ना बजेगी बांसुरी। ये तो पॉलिसी है, हम इस इसके हक में नहीं है। देखिए, जहाँ तक रोड्स का ताल्लुक है, आ, हमारे जो आ, शहर हैं, शहरों में हमने बड़े खूबसूरत रोड बनाए हुए हैं। जम्मू शहर ही ले लो, श्रीनगर शहर ले लो आप, जम्मू शहर में हमने फ्लाईओवर भी बनाए हुए हैं और सड़कें भी ठीक ठाक हो जाती हैं। एक साल में दो बार तो उस पर लुक पड़ जाती है। जब हम गांव में जाते हैं तो सिर्फ वहाँ पर अर्थ वर्क किया हुआ है, उसके बाद कोई नहीं पूछता उन सड़कों को। और गाड़ियाँ दूर दराज के इलाकों में गाड़ियाँ जो टूटी फूटी गाड़ियाँ लगाई हुई हैं, जो 20 साल 30 साल पुरानी गाड़ियाँ वहाँ चलती हैं, नई नई गाड़ियाँ जम्मू कठुआ रोड पर चलेंगी, जम्मू श्रीनगर रूट पर चलेंगी, अच्छी सड़कों पर चलेंगी, और पुरानी गाड़ियाँ जो है वो उन सड़कों पर। इसीलिए हम रोज़ देखते हैं कि एक्सीडेंट हो रहे हैं, ओवरलोडिंग हो रही है। यहाँ तक वीमेन एम्पावरमेंट का ताल्लुक है, औरतें हमारे समाज का आधा हिस्सा हैं, 50% है, और मैं तो समझता हूँ उनका 50% से ज़्यादा रोल है समाज में। सबसे पहले हम फैमिली में अगर हों तभी हम समाज में कोई काम कर सकते हैं, और पूरी फैमिली को संभालती है एक औरत। औरतों की जो प्रॉपर एम्पावरमेंट है, उनकी तालीम है, उनका जॉब है, उसकी तरफ जितनी तवज्जो होनी चाहिए वो नहीं दे गया। और तो और जो हम उनको असम्बली, पार्लियामेंट और पंचायतों में जो हम उनका, पंचायतों में हमने उनके लिए कुछ रिजर्वेशन रखी है, मगर असम्बली में कोई रिजर्वेशन नहीं, पार्लियामेंट में कोई रिजर्वेशन नहीं है।